भैया। हाँ छोटे बोल। SSC MTS का form fill up kaise kare? क्या तुझे नहीं आता MTS का form kaise bharte हैं अपने एंड्रॉयड मोबाइल से? नहीं भैया, मुझे तो नहीं आता है। ओनली रील्स देखने आता है, टेक्निकल वीडियो तो देखोगे नहीं, तो कैसे सीखोगे कि ऑनलाइन फॉर्म जो है अपने एंड्रॉयड मोबाइल से कैसे भरते हैं? भैया बता दीजिए ना। ठीक है ठीक है। तुम्हें पता है SSC MTS का form fill up करने से पहले SSC staff selection commission में जो है registration करना जरूरी होता है। नहीं भैया, मुझे तो नहीं पता है। कोई बात नहीं, मैं तुझे सिखाऊंगा registration kaise karte हैं और registration करने के बाद form fill up kaise karte हैं। registration करने के बाद form fill up होगा भैया? हाँ छोटे, registration करने से तुमको बेनिफिट यह होगा कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से रिलेटेड जितने भी फॉर्म भविष्य में आएगी तुम ईजिली उसे भर सकते हो। और हाँ, अगर आप लोग को भी जो है ऑनलाइन फॉर्म अपने एंड्रॉयड मोबाइल से नहीं भरने आता है तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। गाइस, सबसे पहले जो है अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ टाइप करना है सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। उसके बाद जो है पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then आपको राइट साइड में SSC MTS 2023 दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है। Then आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पे जो है आपको अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर देना है। अगर आप ऑलरेडी registration कर रखा है तो लॉगिन करके इजीली फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम यूजर हैं तो आपको रजिस्टर नाउ पर क्लिक करके registration कर लेना है। तो चलिए रजिस्टर नाउ पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ अपना बेसिक डिटेल एंटर करना है, जैसे आधार कार्ड नंबर, नाम, mother's name, father's name, date of birth, matriculation का बोर्ड, उसका रोल नंबर, अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी करके सेव कर देना है। उसके बाद जो है आपका जो है पार्शियली registration हो जाएगा, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर 4 डिजिट का जो है पासवर्ड भी मिलेगा, जिसे लेकर जो है सिंपली लॉगिन पेज पे आ जाना है। यहाँ अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, 4 डिजिट का पासवर्ड डालना है, कैप्चा डालना है और लॉगिन कर देना है। अब यहाँ पे आपको अपना ओल्ड पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपना एक न्यू पासवर्ड सेट कर लेना है और सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका पासवर्ड जनरेट हो जाएगा। अब आपको फिर से लॉगिन पेज पे आना है, यूजर आईडी और नया वाला पासवर्ड कैप्चा डाल के लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको जो है एडिशनल और कॉन्टैक्ट डिटेल को फिलअप करना है। उसके लिए आपको एडिट बटन पर क्लिक करना है।
अब आपको यहाँ सिंपली कैटेगरी को जो है सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप एस सी एस टी हैं तो S C S T select कर लेना है, जनरल है तो जनरल सिलेक्ट कर लेना है, ओ बी सी है तो ओ बी सी सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको जो है नेशनैलिटी का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है। आपको जो है सिटीजन ऑफ इंडिया यहाँ सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके बॉडी पर कोई भी कट मार्क या मोल का निशान है तो यहाँ लिख देना है। फिजिकल डिसेबिलिटी है तो यस, अदरवाइज नो कर देना है। अब आपको यहाँ जो है अपना एड्रेस सबमिट करना है। परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो दोनों सेम कर देंगे और सेव बटन पे सिंपली क्लिक कर देंगे। तो आपको डिक्लेरेशन को I agree करके फाइनल सबमिशन कर देना है। अब आपके मोबाइल पर जो ओ टी पी आया है उसे यहाँ एंटर करना है, कैप्चा को एंटर करना है और सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे आपका registration पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। अब आपका registration कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ से जो है लेटेस्ट नोटिफिकेशन देख सकते हैं। आपने कोई एप्लीकेशन डाला है तो एप्लीकेशन हिस्ट्री देख सकते हैं। यहाँ से आप अपने registration को मॉडिफाई भी कर सकते हैं, रिजल्ट भी देख सकते हैं।
तो छोटे, अब तो तुम सीख गए ना कि registration kaise karte hain staff selection commission में। हाँ भैया, registration करना तो हम अच्छी तरह से अब सीख गए। तो चलो अब form fill up करना सिखाते हैं। ओके भैया।
सिंपली फॉर्म को भरने के लिए अभी अभी जो आपने यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाया है उसे यहाँ इंटर कर लेना है और बॉक्स में दिए गए कैप्चा को इंटर करके लॉगिन कर देना है। अब यहाँ सिंपली अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ आपको ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा जो है एग्जामिनेशन सेंटर पे जाएंगे और तीन एग्जामिनेशन सेंटर जो है अपने मनपसंद का सिलेक्ट कर लेंगे। चलो पहला एग्जामिनेशन सेंटर हमने पटना सिलेक्ट कर लिया है, उसके बाद हमने जो है मुजफ्फरपुर सिलेक्ट कर लिया है, तीसरा हमने वाराणसी को सिलेक्ट कर लिया है। अब आपको नीचे यहाँ किस मीडियम में एग्ज़ाम देना चाहते हैं उस मीडियम को सिलेक्ट कर लेना है। हमने हिंदी सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद जो है नीचे नो कर देना है, अगर आप एक सर्विसमैन हैं तो यस कर देना है। अब आपको जो है सीधा नीचे जाना है, यहाँ पे जो है एज रिलैक्सेशन को यस कर देना है। उसके बाद जो है हर स्टेट का अपना अलग-अलग कोड दिया गया है जिसे इस खाली बॉक्स में भर लेना है। उसके बाद नीचे जो है आपको अपना हायर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो है मैट्रिकुलेशन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो है आपको स्टेटस पासेड कर देना है। उसके बाद जो है आपको परसेंटेज मैट्रिक में कितना था उसे यहाँ पे इंटर कर लेना है, यहाँ नो कर देना है। अब आपको जो है सीधा फ़ोटो और सिग्नेचर वाले सेक्शन पे आना है। वहाँ पे जो है आपको अपना जो है फ़ोटो अपलोड करना है जिसका साइज जो है 20 से 50 के बी के अंदर होना चाहिए। चलिए फ़ोटो अपलोड कर लेते हैं।
उसी तरह से दोस्तों आपको अपना सिग्नेचर भी अपलोड कर लेना है, जिसका साइज़ 10 के बी से 20 के बी के बीच में होना चाहिए। उसके बाद आपको डिक्लेरेशन को I agree कर लेना है। I agree करने के बाद बॉक्स में दिए गए कैप्चा को एंटर करना है और प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आप अपने फॉर्म को एक बार अच्छी तरीके से चेक कर ले। चेक करने के बाद आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर दें, then okay पे क्लिक कर दें। अब सिंपली आपको पेमेंट वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद पेमेंट सेक्शन में ऑनलाइन मोड को सिलेक्ट करना है, then submit button पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं आप यहाँ तीन तरीके से पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग, कार्ड पेमेंट या यूपीआई। चलिए मैं यूपीआई वाले सेक्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ, देन क्यूआर कोड को सिलेक्ट करके कंफर्म कर देता हूँ। अब पे नाउ पे सिंपली क्लिक कर देना है। अब आपको फ़ोन पे सिलेक्ट करना है और पे नाउ पे क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं आपका जो है पेमेंट डन हो चुका है। चलिए अब एप्लीकेशन प्रिंट करने के लिए प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अगेन प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड हो चुका है।
तो गाइस उम्मीद करता हूँ अब आप लोग जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में registration kaise karte hain और फॉर्म को कैसे फिलअप किया जाता है आप अच्छी तरह से सीख गए होंगे। तो जाइए आप लोग जो है जल्दी से फॉर्म को अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने का लास्ट डेट है 21 जुलाई 2023। तो गाइस वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।